नमस्कार मैं हूँ आपके साथ इस्तियाक एमद और आप देख रहा रेनियों स्वागता आपका राजस्थान के खास बुलिटिन में और रुख करिंगे राजस्थान के तमाम खबरों की तरफ राजस्थान के पूर डिप्टी सीम सचिन पाइलेट ने मुख्यमंत्री अशोग घैलोत पर एक बाप फिर तंज कसते हुए करारत जवाब दिया और एक किताब के विमोचन के मौके पर सचिन पाइलेट जेपूर के एक होटल पहुँचे थे और पाइलेट ने आयोजको को किताब लिखनी के आगरक का जवाब देते हुए कहा कि आप चिंता मत कीजिए मैं पचास साल तक यहीं पर हूँ और पाइलेट के इस बयान को दो अक्तूबर को अशोग गैलोत के दिये इस बयान का जवाब माना जा रहा है जिसमें गैलोत ने कहा था कि अभी 15 से 20 साल मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा अज इसे दुखी होना है वो हो जाए और गुरुवार रात को किताब विमोचन समारों में पाइलेट ने एक सवाल के जवाब में यूपी सरकार केंद्र और बीजेपी को आड़े हाथ लेकर मुक्यमंतिय अशोग गैलोत को भी नाम लिये बना निशाने पल लिया और पालेट ने कहा कि अपने में खोट बता कर स्यूकार बहुत कम लोग कर पाते हैं और एक तो यह होता है कि आदमी सच्चाय से धरातल से जुड़ा हो वास्तव में वह साधारन जिन्दगी जीता है और आजकल तो राजनीती पाखन की भी हो गई है और वहीं कई लोग कहते हैं कि बहुत जमीन से जुड़ा हूं और बहुत साधारन हूं लेकिन असलियत कुछ और होती है आप दिन में दो घंटे चार घंटे छे घंटे तो दिखावा कर सकते लेकिन 24 घंटे नहीं कर सकते और असलियत सामने आ जाती है इसलिए भैतर यह है कि जो आप हैं वो सुईकार करें और आपकी परस्नेल्टी रियालिटी जो है जैसी है उसे सुईकार करें और जितना जादा खुल कर हम जंता के सामने बात रखते जंता उसे सुईकार करती है और पाइलिट ने मंगलवार को टौक में कहा था कि हमेशा कोई पत्पर नहीं रहता और यह जंता है जितना समय आप दोगे सिहासन पर बैठोगे और जब जंता करवट बदलती है तो इतनी जोर की पल्टी पढ़ती है कि आम आदमी को पता ही न राजस्थान में वैक्सिनेशन का आज से बड़ा अभ्यान शुरू हो गया और वहीं तीन दिन तक चलने वाले इस अभ्यान में 37 लाख लोगों को वैक्सिन की डोज लगाई जाएगी और इसके लिए चिकेशा और स्वासे विवाग ने राज्ये में वैक्सिनेशन सेंटर को बढ़ाने के निर्देश दे और सेंटर्स की संक्या वर्तमान में करीब 4000 है जिसे दुगना बढ़ा कर 8000 के करीब करने की तैयारी है और यह अभ्यान रविवार 10 अक्तूबर तक चलेगा और स्वास्ते निर्देशाले राजस्थान में परियोजना निर्देशक टीका कर रगुराज सिंग ने बताया कि इस वक्त हमारे पर 30 लाग से ज़्यादा वैक्सिन का श्टोक है और उन्होंने ये भी बताया कि राजस्थान में जब से वैक्षिनेशन प्रोग्राम शुरू हुआ है तब से अब तक 4.10 करोड से ज़्यादा लोगों को वैक्सिन की करीब 5 दसलों 26 करोड डोज लगाई जा चुके और इनमें 1 करोड 66 लाख लोग डवल डोज लगवा चुके और उन्होंने बताया कि आज सभी जिला स्वास्थे अधिकारियों को निर्दिश दिये हैं कि शुकरवार से रविवार तक जादा से जादा वैक्सिनेशन सेंटर संचाल करें ताकि जादा से जादा लोगों को वैक्सिन लग सके और राजिस्थान में वैक्सिन का नेशन का इस तरह का मेगा कैम्प पहले भी लगाए जा चुका है पिछले महीने 17 सितंबर को लगे एक दिन के कैम्प में 14 दसलों 99 लाख लोगों को वैक्सिन लगाए गई थी और इनमें 8 दसलों 5 लाख लोग तो ऐसे थे जिन्होंने वैक्सिन की पहली ही डोज लगवाई थी और वहीं राजस्थान के जुन जुन जिले में बदमाश एटियम उखाड कर ले गए और बदमाशों ने छिडावा शहर के पास लगे SBI बैंक के एटियम को निशान बनाया और बदमाश 12 लाख रुपे से भरा एटियम उखाड कर 25 किलोमीटर दूर बसड़ी गाउं के खेत में ले गए और यहां रुपे लूट कर एटियम को वहीं छोड़ कर फरार हो गए और पुलिस मोके पर पहुँची और बदमाशों की तलाश शुरू कर दी और वहीं छिडावा छेद में 25 दिन में ये पाँचवी लूट की वार्दा था है और पुलिस अब ये संदेशा जता रही है कि ये गैंग हर्याना की हो सकती है और इससे पहले बदमाशों ने चिडावा में ही बैंक ओफ बडोदा के एटियम को लूटने का परियास किया और यहां भी उन्होंने सिसी टीवी को काले रंग का स्प्रे कर ढग दिया लेकिन अचानक से कुछ गाड ये निकलने लगी तो बदमाश डर कर वहां से फरार हो गएते और अब बदमाशों ने SBI बैंक के एटियम को निशाना बनाया और पुलिस के अनुसार एटियम के सुरक्षा के लिए एक गाड और दो होम गाड की डूटी थी लेकिन राद दो बजे करीब तीनों ही पास के एक दुकान में चाई पीने चले गए थे और इसका फायदा उठा कर बदमाश एटियम में गुजे और वहां रुपे से भरा एटियम उठा कर ले गए और चैरा ना दिखे इसलिए सीसी टीवी पर काले रंग का स्प्रे भी कर दिया और पुलिस को मोके से गाड के टायरों की निशान भी बिले और एटियम लूट के बाद छिडावा पुलिस थाने के अधिकारियों पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं और इससे पहले भी सूरदगड में एक साथ तीन एटियम लूट के बाद एस्पी ने अक्षन लिया था और जुन जुनु एस्पी मनिश्ट पार्टी सूरदगड थाने के स्चो समेथ पांच पुलिस कर्मियों को सेस्पेंट कर दिया गया था राजस्थान में ब्रष्ट चार के मामलों में लगातार बड़ोत्री को देखने को मिल रही और ऐसे में एक कोंग्रेसी विधायक ने प्रधान मंत्री नरेंद मोधी को पत्र लिखकर मांग की है कि पांसो और दोहजार रुपे के नोटों से महत्मा गांधी की तस्वीर हट दी जाए और उनका कहना है कि नोटों का इस्तमाल ब्रष्ट चार के लिए हो रहा है और जिससे महत्मा गांधी का अफमान हो रहा है और राजस्थान में ब्रष्ट चार के मामलों की और ध्यान आकर्शित करते हुए राज्ये में सत्ताधारी दल कॉंग्रेस के विधायक भ कामले दर्श किये गए हैं और कॉंग्रेस विधायक ने दो अक्तूबर को गांधी के 152 वी जयनती के मौकर पर प्यम मोधी को अपना एक पत्र भेजा था जिसमें उन्होंने प्रधान मंत्री से हाई वेल्यू की करेंसी नोटों पर गांधी जी के तस्वीर को उनके प्रति दखा जाना चाहिए क्योंकि वो गरीबों द्वारा व्याफक रूप से उप्योक किये जाते हैं और गांधी ने जीवन भर निराश्टितों के लिए काम किया है और उन्होंने कहा कि मेरा सुझाव है कि 500 और 2000 रुपे के नोटों पर गांधी के चस्मिके तश्वीर का इस्त इस्तिमाल किया जा सकता है और कॉंग्रिस विधायक कुंडनपुर ने अपने पत्व में कहा कि पिछले साड़े साथ दशकों में ब्रष्टाचार पूरे देश में फैला है और उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी सत्य के प्रतीक है और गांधी की तस्वीर पांसो और दोजार रुपे के नोटों पर छेपी है जो आम तोर पर भष्टाचार और रिश्वत के बदले में इस्तमाल की जाती है जिससे महात्मा गांधी का अफमान हो रहा है और उनका कहना है कि पांसो और दोजार रुपे के नोटों से गांधी की तस्वीर हटा दी ज और इसका इस्तमाल गरीब और द्वारा इस्तमाल किया जाने वाले छोटे नोटों पर ही किया जाना चाहिए। और आखिरकार पुलिस ने घिरों को पकड़ने में सफलता हासिल कर लिये। जेपुर आईटी सेल से मिले इंपुट के बाद अजमेर की पुशकर पुलिस ने ये कारवाई किया। पुलिस के नुसार पुषकर में साइबर क्राइम करने वाले गिरों की जानकारी मिलने के बाद लोकेशन के अधार पर रेकी कर दबिश्ट दी गई और इस दोरान दो अलग अलग रिजोर्ट से संचालित हो रहे फर्जी कॉल सेंटर चलाने वाले गिरों के सदसों को ग्रफतार किया गया है और इस गिरों में कुल 18 सदसें जिनमें एक महलाएं भी शामिल बताई जा रही है और पुलिस के अनुसार ये सबी फर्जी अंतराष्टे कॉल सेंटर चलाते थे और विदेशी नागरीकों को इनकम टेक्स अधिकारी बनकर धमकाते और बार बार इसी तरह फोन करके ये अमेरिका और ऑस्टेलिया के लोगों से ठागी के घिनोने काम को अंजाम देते और गिरों का सरगना राहुल दिल्ली का रहने वाला है जो पहले भी फर्जी कॉल सेंटर चलाने के आरोप में गिरफतार हो चुका है और कारवाई के दोरान पुलिस को इनके कबज़े से 17 लैपटॉप, 19 मुबाइल, 12 हेड़फोन और मोडेम, राउटर और अन्ने लेक्टरोनिक उपकरन बरामत किये और वही आरोपियों से पुस्ताज में सामने आया कि ये बेरोजगार चात्रों को मोटे सेलरी देने का लालस देकर फसाते और अपने घिरों में शामिल कर लेते थे और कुछ दिन सेलरी देने के बाद बेरोजगार चार्ट इनके अपराद में शामिल हो जाता और गिरफतार किये गए सबी आरोपियों से ये भी पूस्ताज जारी है अब वहीं अखिल भारत्य कॉंग्रेस कमेटी ने राजस्थान की चिकच्सा और स्वास्य मंत्री डॉक्टर रगुशर्मा को बड़ी जिम्मेदारी स्वपिये और AICC ने डॉक्टर शर्मा को गुजरात और दमंदीव दादरा नगर हवेली का प्रभारी बनाया और इसके बाद मंत्री के विदानसवा छेत्र केकडी में खुशी कमा होल है और वहीं पूर्व उपमुख्य मंत्री सच्चिन पाइलेट अब बैक सीट पर आ गए है डॉक्टर रगु शर्मा पर गुजरात को लेकर अपना भरोस्त चता है और राजनीतिक गलियारियू में डॉक्टर शर्मा के जिमेदारी के पीछे मुख्यमंतरी अशोग घहलोत का विस्तवास बताये जा रहे है और राजस्थान में मंत्री डॉक्टर रगुशर्मा को घैलोट कैमपेन के नेताओं में माने जाता है और इससे पहले मुख्य मंत्री अशोक घैलोट भी गुजरात के प्रभारी रह चुके हैं और ऐसे में चिकिस्था मंत्री के तोर पर गुजरात के जिम्मेदारी मिलना डॉक्टर रगुशर्मा के लिए एक बड़ी उपलब दिये और उनके इस नुक्ति से राजस्थान के राजनीती में भी उनका अकत बढ़ा है और कॉंग्रेस प्रदेश्ट अद्यक्ष गोविन सिंग डोटा सरा ने भी उन्हें बधाई दिये